Good morning kids. This video lecture is for class uh, 8th onwards. Six seventh के जो बच्चे ड्राइंग में बहुत अच्छे हैं वो भी ट्राई कर सकते हैं। जो मैंने आपको Shapes के थ्रू एनिमल्स बनाना सिखाया था उसी को आप थोड़ा और ज़्यादा मॉडिफाई कर सकते हो। मॉडिफाई इन द सेंस कि उसको ज़्यादा प्रोफिशिएंट बना सकते हो। प्रोफिशिएंट कैसे? अब आप देखिए फिनिशिंग पहले से ज़्यादा होगी। आप लोग ड्राइंग के लिए टू बी ही यूज़ करिए क्योंकि अभी आप लोग नॉर्मली लाइट पेंसिल्स चला नहीं पाओगे। तो मैं स्टार्ट करती हूँ छोटे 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 एनिमल्स एंड बर्ड्स को लेकर। एक और oval, I am pretty sure आपको समझ में आ रहा होगा कि ये मैं कौन सा बर्ड बनाने वाली हूँ। ये देखो, oval, oval, joint and tail. ठीक है, अब इसकी फिनिशिंग कर लेते हैं थोड़ी सी। वाली लाइंस को मैं थोड़ा सा डेप्थ ज़्यादा दूंगी, डार्क करूंगी और चाहें तो shading भी दे सकते हैं। वीडियो को मैं थोड़ा सा फास्ट कर दूंगी जिससे कि आप फास्ट फॉरवर्ड मोशन में थोड़ा सा आपका टाइम बच जाए और आप कम टाइम में ज़्यादा बर्ड्स की स्टडी समझ पाएँ, देख पाएँ। देखिए नॉर्मली होता क्या है कि जब आप खुद से एनालिसिस करोगे कि भाई अगर पीकॉक है तो वो कहाँ से कैसा दिखेगा, उसका टेल कैसा होगा, तो वो एनालिसिस ही, वो ऑब्जर्वेशन ही काम आता है ड्राइंग में। तो आप नेशनल ज्योग्राफिक में देख सकते हो, बुक्स में देख सकते हो, और अगर कुछ बच्चे बहुत लकी हैं तो रियल में देख सकते हैं। आप ज़ू चले जाओ, वहाँ जाकर देख लो, कोई इशू नहीं है। सारी चीज़ें आपको ईज़िली अवेलेबल हो जाती हैं अगर आप उनको ड्राइंग के नज़रिए से देखना चाहेंगे कि भाई वो ड्रॉ कैसे होंगे, उसमें है क्या चीज़ें, तो you can easily do this. Next bird मैं चूज़ करती हूँ, चलो एक वुड पिकर। वुड पिकर को हिंदी में हम कठफोड़वा भी बोलते हैं, तो उसके लिए भी मैं वही चीज़ लेकर चलूँगी। एक छोटा ओवल, एक बड़ा ओवल को पॉइंटेड एंड करेंगे हम, यहाँ पर लीफ जैसा शेप देंगे, या बिग ओवल भी बोल सकते हो, बट बिग ओवल का जो पॉइंट होगा वो एंड जो होगा वो, वो एंड ऐसे होगा, राइट। अब चलो मैं इसको फिनिश करती हूँ। कोई भी ड्राइंग ऐसी नहीं है जो कोई बच्चा या बड़ा बना ना सके, बस बात यह है कि आप उसको सीखना किस लेवल पर चाहते हो।
और मैं आपको इस वे में यहाँ पर ड्राइंग सिखाऊंगी कि आपको कुछ मिले देखने के लिए या ना मिले, आप बिना देखे भी बहुत आसानी से उन ड्राइंग्स को बना सकते हो, क्योंकि एक तरीके से मैं आपको ड्राइंग लर्न करना सिखा रही हूँ, कॉपी करना नहीं। आप उसकी ड्राइंग को ऑब्ज़र्व करो और ऑब्ज़र्व करने के बाद आप सोचो कि भाई हाँ, वुड पिकर होता है तो उसके सर पे ये बीक क्या चीज़ निकला हुआ होता है, उसका जो बीक होता है वो बहुत ज़्यादा शार्प क्यों होता है। ये सब चीज़ें ना आपको धीरे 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 प्रोफिशिएंसी की तरफ लेके जाएंगी। आप देख पा रहे होंगे कि मैं इरेज़र यूज़ नहीं करती हूँ किसी भी ड्राइंग में। आपको मैं सजेस्ट करूँगी कि आप शुरू शुरू में इरेज़र यूज़ करिए, जब आपका स्केचिंग और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाए तब आप इरेज़र छोड़ दो। Here is a so here is the quick drawing of woodpecker. Class VIII आप लोग प्रैक्टिस करते रहिए, करते रहिए। ऐसे ही मैं आपको बहुत सारे बहुत सारे ड्राइंग्स बता सकती हूँ। फॉर एग्जांपल मैं आपको डक स्टडी बता देती हूँ। चलो, जो जो मुझे याद आता रहेगा मैं कोशिश करूँगी कि मैं आपको करके बताती रहूँ। देखिए, सर्कल, सर्कल के बाद एक बिग सर्कल यहाँ पर, और इसको मैंने एक ओवल से कवर अप कर दिया। क्यों किया मैंने ऐसा, अब आप देखते जाओ कि मैंने ऐसा क्यों किया। भाई देखो, इसके जो पैर होते हैं ना वो थोड़े काइट टाइप के होते हैं और टेल बहुत फनी सा होता है। वो सारी फनी स्टडीज़ आपको अपनी प्रैक्टिस में रखनी है, उसके बाद आपको उसमें ड्रॉ करना है। Lots of things to draw, shading अभी बाकी है, बट आपको समझाने के लिए एट्थ क्लास इतना काफ़ी है। तो ये तीन बर्ड्स मैंने बताई एट्थ क्लास के लिए। नाइन्थ क्लास के लिए I will be doing some more animals with थोड़ा सा डिफ़िकल्टीज मैं और एनिमल्स बताऊंगी नाइन्थ क्लास के लिए, थोड़ी डिफ़िकल्टी के साथ, थोड़ा उसको हम और मुश्किल करेंगे। सिक्स सेवन्थ के लेवल पर हम नहीं बनाएंगे। जो आपने सिक्स में एनिमल स्टडी सीखी और अब जो आप नाइन्थ के लिए टेंथ के लिए एनिमल स्टडी सीखेंगे उसमें आपको बहुत डिफरेंस नज़र आएगा। और कुछ बर्ड स्टडीज़ आप चाहते हैं मैं बताऊं तो आप प्लीज़ मुझे डीएम करिए। I definitely do that. Thank you so much. Have a good day. Happy learning.